हेलो विद्यार्थियों, LV Classes के इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता के इस लेक्चर में अब आप लोग यहाँ पर पढ़ेंगे इसमें आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा। तो स्थितिज ऊर्जा के बारे में आप लोग बता सकते हैं कि जब भी किसी चालक को आवेशित किया जाता है तो आवेशित करने में जो है यहाँ पर कुछ कार्य करना पड़ता है, और यहाँ पर जो कार्य किया जाता है वही कार्य जो है उस चालक में वैद्युत स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। या फिर आप बता सकते हैं कि किसी चालक को आवेशित करने में किए गए संपूर्ण कार्य को उस आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा यानी कि वैद्युत स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। तो अब ध्यान दीजिए, आप इसमें बताएंगे किसी चालक को किसी चालक को आवेशित करने आवेशित करने में किए गए आवेशित करने में किए गए संपूर्ण कार्य किए गए संपूर्ण कार्य को उस आवेशित चालक उस आवेशित चालक चालक की स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। चालक की स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। तो इस प्रकार से जो है आप यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा की परिभाषा बता सकते हैं। तो अब यहाँ पर हम लोग जो है स्थितिज ऊर्जा के फॉर्मूला का निगमन करेंगे। तो अब ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर बताएंगे यदि किसी चालक को किसी चालक को क्यू आवेश क्यू आवेश देने पर उसके विभव में उसके विभव में वृद्धि वी हो तो चालक की धारिता चालक की धारिता। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, इसमें बताया गया कि यदि किसी चालक को कितना आवेश दिया जा रहा है, क्यू आवेश दिया जा रहा है, तो यहाँ पर उसके आवेश देने पर जो है उसके विभव में वृद्धि कितनी हो रही है, यहाँ पर वी हो जाती है। तो उस समय चालक की धारिता क्या होगी, तो यहाँ पर चालक की धारिता होगी C बराबर Q अपान V, इतनी हो जाएगी। इसको आप लोग मान लीजिए यहाँ पर समीकरण नंबर एक। अब आपको यहाँ पर बताया गया था कि जब हम लोग चालक को आवेशित करते हैं तो आवेशित करने में कुछ कार्य करना पड़ता है, यही कार्य जो है स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर लिखेंगे कि अब चालक को चालक को अल्प आवेश अल्प आवेश डी क्यू, ये पॉइंट समझिए, यहाँ पर बताया गया कि अब चालक को अल्प आवेश यानी कि यहाँ पर आवेश की बहुत ही सूक्ष्म मात्रा जो हम लोग पहले उस चालक को देंगे, तो वही आप बताएंगे यहाँ पर अल्प आवेश डी क्यू देने में किया गया किया गया अल्प कार्य। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लोग चालक को अल्प आवेश देंगे और उस अल्प आवेश को देने में कितना कार्य करना पड़ेगा वो ज्ञात करेंगे। तो अल्प कार्य यहाँ पर किया जाएगा, तो इसे हम लोग लिखेंगे डी डब्ल्यू से। तो कार्य बराबर यहाँ पर हो जाएगा विभव यानी कि we into आवेश कितना हो जाएगा यहाँ पर डी क्यू, ये इतना हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए ये सूत्र कहाँ से लिखा गया है, आपको इसके पहले पढ़ाया गया होगा सूत्र V बराबर W अपान क्यू इतना। अगर मान लीजिए यहाँ पर अल्प कार्य होगा तो यहाँ पर अल्प आवेश होगा, तो यहाँ से अगर आप कार्य ज्ञात करिए यानी कि डी डब्ल्यू का मान, तो ये इधर गुणे में आ जाएगा। तो वही यहाँ पर ध्यान दीजिए डी डब्ल्यू बराबर कितना आ गया V into D Q, इतना हो गया। इसको आप मान लीजिए यहाँ पर समीकरण नंबर दो, तो यहाँ पर जो है चालक को अल्प आवेश यानी कि डी क्यू देने में अल्प कार्य आपने ज्ञात कर लिया। अब यहाँ पर हम लोग कुल कार्य ज्ञात करेंगे। तो अब आप यहाँ पर लिखिए कि अब चालक को को जीरो से लेकर क्यू तक आवेश देना, यानी कि शून्य से क्यू तक आवेश देने में आवेश देने में किया गया कुल कार्य, किया गया कुल कार्य, कुल कार्य। तो अब ध्यान दीजिए, आपने जो है अल्प आवेश देने में किया गया अल्प कार्य पहले ही ज्ञात किया था, अब आपको ज्ञात करना है कुल कार्य। तो कुल कार्य ज्ञात करने के लिए जो अल्प कार्य था इसका आप यहाँ पर समाकलन करिए, यानी कि इंटीग्रेशन करना है। तो कुल कार्य को लिखेंगे आप डब्ल्यू से, यहाँ पर आपको इंटीग्रेशन करना है अल्प कार्य यानी कि डी डब्ल्यू का। जब आप इसका इंटीग्रेशन कर देंगे तो कुल कार्य ज्ञात होगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, आपको सीमा बता दी गई कि आवेश को कहाँ से बढ़ाना है, जीरो से क्यू तक। तो यहाँ पर आप लिमिट लिख दीजिए जीरो से क्यू तक, इस प्रकार से इतना होगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए यहाँ पर इंटीग्रेशन जीरो से क्यू डी डब्ल्यू, इसका आप मान रखिए, डी डब्ल्यू का मान हो जाएगा we into डी क्यू, तो यहाँ पर हो जाएगा v into D Q, इस प्रकार से इतना हो जाएगा। अब इसके बाद ध्यान दीजिए v into D Q के बाद जो है आप इसे लिख सकते हैं ज़ीरो टू क्यू, इतना हो जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, यहाँ पर जो समीकरण एक था इससे आप v का मान ज्ञात करिए। जब यहाँ से आप v का मान ज्ञात करेंगे तो कितना आएगा, ध्यान दीजिए v इधर आ जाएगा और c बटे में आ जाएगा, यानी कि यहाँ पर ऐसा बन जाएगा q बाई सी। तो आप v की जगह पे ये वाला मान रखेंगे तो यहाँ पर v की जगह पे हो जाएगा q बाई सी इंटू में हो जाएगा डी क्यू, इस प्रकार से इतना हो गया। अब इसके बाद W बराबर यहाँ पर ध्यान दीजिए बटे में C है, इसको आप बाहर लिख दीजिए इस प्रकार से। यहाँ पर इंटीग्रेशन ज़ीरो से Q, यहाँ पर दिया गया है Q और इंटू में है डी क्यू, इतना हो गया। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए वन अपान सी ये हो जाएगा। अब इस Q का जो है आपको समाकलन करना है, यानी कि इंटीग्रेशन करना है। तो इंटीग्रेशन का सूत्र आपको पता होना चाहिए। सूत्र ध्यान दीजिए होता है इंटीग्रेशन x की पावर n dx बराबर होता है x की पावर n प्लस वन बटे n प्लस वन, ये सूत्र होता है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिए x की पावर n था, यहाँ पर ध्यान दीजिए q की पावर आप कितनी मान के चलेंगे वन, तो इसका मतलब ध्यान दीजिए x की पावर n प्लस वन बना, तो उसके अनुसार ध्यान दीजिए यहाँ पर जो है q की पावर वन प्लस वन बनेगा तो कितना हो जाएगा टू, बटे में भी n प्लस वन करना है तो यहाँ पर भी वन प्लस वन लिखेंगे तो कितना हो जाएगा टू, इतना आ गया। लिमिट आपको दी गई है ज़ीरो से q, यानी कि ये हो जाएगा फिर w बराबर यहाँ पर हो जाएगा वन अपान ध्यान दीजिए ये वाला टू, इसके अलावा बटे में ध्यान दीजिए यहाँ पर दिया गया है c, इतना हो गया इंटू यहाँ पर ध्यान दीजिए जब लिमिट रखेंगे तो इस क्यू की जगह पहले आपको ये अपर लिमिट रखनी है, इसे हम लोग बोलते हैं अपर लिमिट यानी कि उच्च सीमा। तो क्यू यहाँ पर भी है, इसकी जगह पे मान रखेंगे तो यही रहेगा, यानी कि क्यू स्क्वायर, फिर माइनस लगा के लोअर लिमिट रखना है, इसकी जगह पे जब जीरो रखेंगे तो ये हो जाएगा जीरो, इतना, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये फिर आ जाएगा एक बटे दो, यहाँ पर आप लिखेंगे क्यू स्क्वायर बाई सी, ये वाला, इस प्रकार से इतना आ गया। तो ये किया गया कार्य ज्ञात हो गया। अब आपको बताया गया कि जो किया गया कार्य होता है यही जो है स्थितिज ऊर्जा के रूप में संचित हो जाता है। तो अब आप यहाँ पर लिखेंगे कि अतः आवेशित चालक की आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा बराबर डब्ल्यू, यानी कि स्थितिज ऊर्जा बराबर किया गया कार्य। और स्थितिज ऊर्जा को हम लोग लिखते हैं यू से, तो यू बराबर डब्ल्यू का आप मान रख दीजिए, यानी कि एक बटे दो, यहाँ पर हो जाएगा क्यू स्क्वायर बाई सी, इतना हो गया। तो ये यहाँ पर जो है आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा का सूत्र आ जाएगा। अब ध्यान दीजिए, ये सूत्र आप दूसरे प्रकार से भी लिख सकते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए। ध्यान दीजिए, आप बता सकते हैं चूंकि Q बराबर होता है सी वी, इतना होता है। आप यहाँ से भी देख सकते हैं, अगर Q का मान ज्ञात करेंगे तो C गुणे में आ जाएगा, यानी कि Q बराबर कितना होगा सी वी। तो Q की जगह पे आप ये वाला मान रखिए, तो ध्यान दीजिए ये हो जाएगा फिर U बराबर एक बटे दो, इसकी जगह पे जब ये वाला मान रखेंगे तो यहाँ पर ध्यान दीजिए Q स्क्वायर है, तो ये हो जाएगा C स्क्वायर वी स्क्वायर और बटे में आ जाएगा C। अब C से ये वाला एक C कैंसिल हो जाएगा, यानी कि यहाँ पर ध्यान दीजिए ये फिर आएगा U बराबर यहाँ पर एक बटे दो, यहाँ पर दिया गया है C आगे वी स्क्वायर, तो ये यहाँ पर एक और सूत्र आ जाएगा U बराबर हाफ सी वी स्क्वायर, ये भी बन गया। इसके अलावा ध्यान दीजिए आपको ये भी बताया गया C बराबर क्या होता है Q अपान वी। तो अगर आप मान लीजिए C की जगह पे Q अपान वी रखते हैं तो ध्यान दीजिए फिर U बराबर एक बटे दो इंटू सी की जगह पे आप रखेंगे Q बाई वी, क्योंकि ये भी होता है, ये आप देख चुके हैं यहाँ पर। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर हो गया इंटू वी स्क्वायर, तो यहाँ पर ये वी से वी कट जाएगा, तो यहाँ पर ये आ जाएगा U बराबर one by two into Q V, एक सूत्र ये आ जाएगा। यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा इसमें C बराबर कितना रखा गया है, Q बाई वी रखा गया। तो ये आप बता सकते हैं चूंकि C बराबर होता है Q बाई वी, तो ये मान रखने पर ये आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है आवेशित चालक की स्थितिज ऊर्जा के तीन सूत्र ज्ञात हो गए हैं। एक ये आप ये देख सकते हैं, एक आप यहाँ पर ये देख सकते हैं और एक ये हो जाएगा। तो जब आपको आवेश और धारिता दी जाएगी तो आप इसका यूज करेंगे, जब आपको धारिता और विभव दिया जाएगा तो आप इसका यूज करेंगे, और जब आपको आवेश और विभव दिया जाएगा तो आप इसका यूज करेंगे। तो अब आप चाहे तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब इसके बाद ध्यान दीजिए नेक्स्ट टॉपिक है दो चालकों के संयोजन में उभयनिष्ठ विभव का निर्धारण। संयोजन का मतलब होता है यहाँ पर संबंधित करना। तो जब दो चालकों को संबंधित किया जाएगा तो वहाँ पर जो है हम लोग उभयनिष्ठ विभव का निर्धारण करेंगे। तो इसके लिए ध्यान दीजिए, मान लीजिए आपके पास यहाँ पर दो चालक दिए गए हैं, एक चालक ए दिया गया है, ये हो गया यहाँ पर चालक ए, और इसके अलावा दूसरा चालक यहाँ पर ये हो जाएगा चालक बी।
इस प्रकार से यहाँ पर जो है आपको दो चालक दिए गए हैं। इस चालक ए की धारिता आप मान लीजिए यहाँ पर है सी वन और इस दूसरे चालक बी की धारिता है यहाँ पर सी टू, यानी कि इन दोनों की धारिताएं जो है अलग-अलग हैं। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब इस चालक को मान लीजिए हम लोग आवेश देते हैं क्यू वन, तो इसके विभव में जो वृद्धि होगी उसको मान लीजिए आप वी वन. इसी प्रकार से मान लीजिए चालक बी को हम लोग आवेश देते हैं क्यू टू, तो इसके विभव में जो वृद्धि होगी उसको आप मान लीजिए वी टू. इस प्रकार से तो यहाँ पर जो है आपके पास दो अलग-अलग विभव वाले चालक हैं, इसका विभव वी वन है और इसका विभव वी टू है। तो आप मान लीजिए यहाँ पर कि जो वी वन है ये जो है वी टू से अधिक है, यानी कि चालक ए का विभव जो है वो चालक बी के विभव से अधिक है। तो यहाँ पर जो है जब इन दोनों चालकों को हम लोग संयोजित यानी कि संबंधित करेंगे किसी चालक तार के द्वारा, तो याद रखिएगा जब भी अलग-अलग विभव वाले दो चालकों को संयोजित यानी कि संबंधित किया जाता है तो वहां पर आवेश का प्रवाह होता है, और आवेश का प्रवाह जो होता है वो हमेशा उच्च विभव वाले चालक से निम्न विभव वाले चालक की ओर, यानी कि इसका विभव उच्च है और इसका विभव कम है, तो आवेश का प्रवाह यहाँ पर ए से बी की ओर होगा। याद रखिएगा जब भी यहाँ पर अलग-अलग विभव वाले चालकों को संयोजित यानी कि संबंधित किया जाता है तो यहाँ पर आवेश का प्रवाह जो होता है वो उच्च विभव वाले चालक से निम्न विभव वाले चालक की ओर होने लगता है। और यहाँ पर जब दोनों चालकों के विभव समान हो जाएंगे तो आवेश का प्रवाह जो होता है वो बंद हो जाता है। और इस स्थिति में दोनों चालकों के समान विभव को ही हम लोग बोलते हैं उभयनिष्ठ विभव। याद रखिएगा जब भी अलग-अलग विभव वाले चालकों को संबंधित किया जाता है तो आवेश का प्रवाह उच्च विभव वाले चालक से निम्न विभव वाले चालक की ओर होने लगता है। और यहाँ पर जब दोनों चालकों के विभव समान हो जाते हैं तो आवेश का प्रवाह बंद हो जाता है, और इस स्थिति में दोनों चालकों के समान विभव को उभयनिष्ठ विभव कहा जाता है। तो ये पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। अगर आप नोट करना चाहें तो लिख सकते हैं। आप लिखेंगे इसमें कि जब भिन्न भिन्न वैद्युत विभव वाले दो चालकों को संबंधित किया जाता है तो आवेश का प्रवाह उच्च विभव वाले चालक से निम्न विभव वाले चालक की ओर होने लगता है, और जब दोनों के विभव समान हो जाते हैं तो आवेश का प्रवाह बंद हो जाता है। इस स्थिति में दोनों चालकों के समान विभव को उभयनिष्ठ विभव कहते हैं। इस प्रकार से आप परिभाषित कर सकते हैं। इसके अलावा ध्यान दीजिए आप दूसरे प्रकार से भी परिभाषा बता सकते हैं। ध्यान दीजिए आपको सूत्र याद रखना है। सूत्र होता है उभयनिष्ठ विभव बराबर होता है कुल आवेश बटे कुल धारिता, ये सूत्र होता है। यानी कि जब दोनों को जोड़ दिया जाएगा तो उस समय जो कुल आवेश होगा और जो कुल धारिता होगी उन दोनों का जो अनुपात होगा वो उभयनिष्ठ विभव के बराबर होगा। तो इसके अनुसार भी आप परिभाषा बता सकते हैं। आप बता सकते हैं कि संयोजन पर उपस्थित कुल आवेश तथा कुल धारिता के अनुपात को उभयनिष्ठ विभव कहते हैं। तो ध्यान दीजिए, आप यहाँ पर बताएंगे इसमें संयोजन पर, संयोजन पर उपस्थित, संयोजन पर उपस्थित कुल आवेश, कुल आवेश तथा कुल धारिता, कुल आवेश तथा कुल धारिता के अनुपात को, के अनुपात को उभयनिष्ठ विभव कहते हैं। उभयनिष्ठ विभव कहते हैं। तो इस प्रकार से जो आप यहाँ पर परिभाषा बता सकते हैं। तो यहाँ पर उभयनिष्ठ विभव इसे हम लोग प्रदर्शित करते हैं V से, तो ये हो जाएगा V बराबर कुल आवेश, ध्यान दीजिए एक चालक पर आवेश है Q1 और दूसरे पर है Q2, तो Q1 प्लस Q2 बटे एक चालक की धारिता है C1 और दूसरे की है C2, इतना हो जाएगा। अब ध्यान दीजिए यहाँ पर सूत्र आपने पढ़ा है Q बराबर CV इतना। तो अब ध्यान दीजिए यहाँ पर अगर ये वाला मान प्रयोग किया जाए तो ये हो जाएगा फिर V बराबर Q की जगह पे जब ये मान रखेंगे तो यहाँ पर हो जाएगा C1 V1 प्लस यहाँ पर हो जाएगा C2 V2 बटे में हो जाएगा यहाँ पर C1 प्लस C2, तो ये हो जाएगा यहाँ पर उभयनिष्ठ विभव इस प्रकार से। अब इसके बाद ध्यान दीजिए संयोजन के पश्चात, संयोजन के पश्चात, संयोजन के पश्चात का मतलब यहाँ पर है जब इन दोनों चालकों को जोड़ दिया जाएगा तो उसके बाद प्रथम चालक पर आवेश, प्रथम चालक पर आवेश। तो अब ध्यान दीजिए आपको बताया गया कि जब इन दोनों को जोड़ा जाएगा तो इसमें आवेश का प्रवाह होगा, तो जब आवेश का प्रवाह होगा तो इसका मतलब इसका आवेश बदल जाएगा, यानी कि यहाँ पर जो Q1 था इसे आप मान लीजिए Q1 डैश। संयोजन के पश्चात जो है यहाँ पर आवेश कितना हो गया, Q वन डैश बराबर सूत्र क्या होता है, Q बराबर सी वी. तो अब ध्यान दीजिए Q1 बराबर हो जाएगा यहाँ पर सी वन इंटू वी. अब यही पॉइंट यहाँ पर समझना है, यहाँ पर आपको we one प्रयोग नहीं करना है क्योंकि बता दिया गया है जब इन दोनों को जोड़ा जाएगा तो आवेश का प्रवाह होगा और आवेश का प्रवाह तभी बंद होगा जब दोनों के विभव समान हो जाएंगे। तो यहाँ पर संयोजन के बाद जो है दोनों के विभव समान हो जाएंगे, इसलिए यहाँ पर Q1 डैश बराबर हो जाएगा सी वन वी. इसको आप मान लीजिए समीकरण एक। अब इसके बाद ध्यान दीजिए द्वितीय चालक पर आवेश, द्वितीय चालक पर आवेश, तो यहाँ पर द्वितीय चालक पर जो आवेश होगा, अब इसको हम लोग मान लेंगे Q2 डैश, क्योंकि यहाँ से आवेश इसमें आ रहा है तो ये भी बदल जाएगा, तो ये हो जाएगा Q2 डैश बराबर धारिता इसकी कितनी है C2, और विभव समान हो जाएंगे तो यहाँ पर हो जाएगा V। इसको आप मान लीजिए समीकरण दो। इसके बाद समीकरण एक व दो से ध्यान दीजिए, अगर इन दोनों को भाग किया जाए तो यहाँ पर आएगा Q1 डैश बटे में आएगा Q2 डैश बराबर, यहाँ पर ध्यान दीजिए V से V कट जाएगा और यहाँ पर आएगा C1 बटे C2, इस प्रकार से ये इतना आ जाएगा। तो यहाँ पर जो है आप लोग ये पॉइंट याद रखिएगा। इसके अलावा आप लोग याद रखिएगा, अगर यहाँ पर हम लोग आवेश संरक्षण की बात करें तो आप बता सकते हैं यहाँ पर आवेश संरक्षण के नियम से, क्योंकि आवेश संरक्षण का नियम बताया गया कि ना तो आवेश को उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। तो इसका मतलब जो है यहाँ पर संयोजन के पहले जो आवेश था यानी कि Q1 प्लस Q2, इन दोनों का जो योग होगा वो संयोजन के पश्चात यहाँ पर Q1 dash plus Q2 dash के बराबर होगा। ये पॉइंट यहाँ पर याद रखिएगा, यानी कि पहले जो यहाँ पर इन दोनों आवेशों का योग होगा और संयोजन के बाद जो आवेशों का योग होगा ये दोनों हमेशा बराबर रहेंगे। तो ये पॉइंट आप लोग यहाँ पर याद रखिएगा। तो अब आप चाहें तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो बाकी के टॉपिक मैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। अगर आप सभी को ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।